jharkhand news में आपका स्वागत है। चलिए जानते हैं सुबह से लेकर शाम तक की तमाम बड़ी खबरों को। इससे पहले आप झारखंड के किस जिले से न्यूज को देख रहे हैं, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। साथ ही डेली अपडेट रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूले। आज का लाइक एम 500 है, उम्मीद करते हैं आप इसे जरूर पूरा करेंगे। झारखंड में कोरोना गाइडलाइन का पालन कराने वाले पंडाल होंगे पुरस्कृत। दुर्गा पूजा के दौरान शहर के पूजा पंडालों में कोरोना गाइडलाइन व स्वच्छता का पालन हो, इसके लिए रांची नगर निगम ने अनूठी पहल की है। इसके तहत स्वच्छता व गाइडलाइन का पालन करवाने वाले सर्वश्रेष्ठ तीन पूजा पंडालों को प्रथम, द्वितीय और तृतीय पुरस्कार रांची नगर निगम सम्मानित करेगा। इसके लिए नगर निगम ने सर्वश्रेष्ठ पंडाल पूजा स्थल प्रतियोगिता का आयोजन किया है। इसका मूल्यांकन करने के लिए नगर ने सहायक नगर आयुक्त शीतल कुमारी की अध्यक्षता में सात सदस्यीय कमेटी का गठन किया है। बता दें, यह कमेटी दसवीं तक शहर के विभिन्न पूजा पंडालों का भ्रमण कर वास्तविकता देखेगी, फिर उसी आधार पर सर्वश्रेष्ठ पूजा पंडाल का चयन किया जाएगा। यह प्रतियोगिता कुल सत्तर अंकों की होगी। हजारीबाग के चार उत्कृष्ट स्कूलों पर लगा ग्रहण। हजारीबाग शहर के जिला स्कूल गवर्नमेंट गर्ल्स चरही कस्तूरबा एवं बरही मॉडल में कक्षा एक से बारहवीं तक के विद्यार्थियों को सीबीएसई तर्ज पर पढ़ाई की योजना शुरू होने से पहले ही इस पर ग्रहण लग गया है। बता दें, स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग ने जुलाई अगस्त 2021 में हजारीबाग के चार उत्कृष्ट स्कूल की घोषणा की थी। बता दें, राज्य में कुल अस्सी उत्कृष्ट स्कूल बनाया गया है। घोषणा के दो महीने बाद भी शिक्षकों का चयन नहीं होने से हजारीबाग के सभी चार उत्कृष्ट स्कूलों में कक्षा एक से बारहवीं तक सीबीएसई की तर्ज पर पढ़ाई अब तक शुरू नहीं हुई है। हाथियों के कुचलने से ग्यारह साल में 800 लोगों की मौत। झारखंड में गजराज गुस्से में है। बता दें, उनके प्रवास को विकास के नाम पर मनुष्य ने लगातार नुकसान पहुंचाने का काम किया है। कॉरिडोर क्षेत्र में बस गई आबादी हाथियों की आवाजाही में सबसे बड़ी रुकावट है। इस कारण वहां रह रहे लोगों को अक्सर हाथी अपना निशाना बनाते रहे हैं। बता दें, झारखंड में पिछले ग्यारह साल में 800 लोगों की मौत हाथियों के कारण हो चुकी है। हाथियों के हमले में जान गंवा चुके लोगों के परिजनों के बीच मुआवजे भी बांटे गए, जिस पर करीब सोलह पॉइंट पाँच चार करोड़ रुपए खर्च हो चुके हैं। बता दें, फसल नुकसान में इससे अधिक के मुआवजे बांटे गए हैं। झारखंड में असिस्टेंट प्रोफेसर बनने के लिए पीएचडी अनिवार्य। विश्वविद्यालयों और महाविद्यालयों में असिस्टेंट प्रोफेसर की सीधी नियुक्ति में अब पीएचडी डिग्री एक जुलाई 2023 से अनिवार्य होगी। बता दें, यूजीसी ने रेगुलेशन 2018 का संशोधित गजट 12 अक्टूबर 2021 को जारी कर दिया है। यूजीसी रेगुलेशन 2018 के मुताबिक असिस्टेंट प्रोफेसर की नियुक्ति के लिए पीएचडी की अनिवार्यता 1 जुलाई 2021 से निर्धारित की गई थी। कोविड नाइन्टीन को देखते हुए ही केंद्र के निर्देश पर यूजीसी ने यह निर्णय लिया है। बता दें, केंद्रीय शिक्षा मंत्री के अनुसार पूर्व में सिर्फ केंद्रीय विश्वविद्यालय में असिस्टेंट प्रोफेसर की नियुक्ति को लेकर यह छूट देने की घोषणा की गई थी।
इंजीनियरिंग पॉलिटेक्निक के छात्रों के लिए सरकार अप्रेंटिसशिप कराएगी। झारखंड के इंजीनियरिंग व पॉलिटेक्निक परीक्षा में उत्तीर्ण विद्यार्थियों को अब झारखंड सरकार ने एक वर्ष का अप्रेंटिसशिप दिलाकर उन्हें दक्ष बनाने का निर्णय लिया है। बता दें, प्रशिक्षण प्राप्त करने के बाद इन विद्यार्थियों को संबंधित कॉलेज में ही रोजगार भी उपलब्ध कराया जाएगा। इसके लिए इंजीनियरिंग, लाइब्रेरी व पॉलिटेक्निक के प्रत्येक कॉलेज में सीट निर्धारित की गई है। उच्च व तकनीकी शिक्षा विभाग द्वारा इसके लिए board of practice training Kolkata के साथ समझौता किया गया है। सिमडेगा एसपी ने स्टेडियम में सुरक्षा का लिया जायजा। सिमडेगा एस्ट्रोटर्फ स्टेडियम में 20 से 29 अक्टूबर तक ग्यारहवीं हॉकी इंडिया राष्ट्रीय जूनियर महिला हॉकी चैंपियनशिप 2021 का आयोजन किया जाना है, जिसमें देश के कुल 27 राज्यों की टीम भाग लेगी। बता दें, इस प्रतियोगिता का उद्घाटन 20 अक्टूबर को झारखंड के मुख्यमंत्री hemant soren के द्वारा किया जाएगा। प्रतियोगिता के सफलतापूर्वक आयोजन की तैयारी में जिला प्रशासन, पुलिस प्रशासन, हॉकी झारखंड, हॉकी सिमडेगा के पदाधिकारी लगे हुए हैं। बता दें, मंगलवार को सिमडेगा पुलिस अधीक्षक डॉक्टर शम्स तबरेज ने सुरक्षा की दृष्टि से अपनी पूरी टीम के साथ हॉकी स्टेडियम पहुंचकर सुरक्षा का जायजा लिया। कोडरमा में मां दुर्गे के कुंवारे स्वरूप की होती है पूजा। नवरात्र में मां दुर्गा के नौ स्वरूप की पूजा होती है। बता दें, कोडरमा जिले में एक ऐसा मंदिर है जहां उनके दसवें स्वरूप की पूजा होती है। जंगल के बीच पहाड़ी पर बने मंदिर में मां दुर्गा के कुंवारी स्वरूप की पूजा होती है। यहां सिंदूर का प्रयोग वर्जित है। बता दें, जिला मुख्यालय से सैंतीस किलोमीटर दूर चंचल पहाड़ी पर मां दुर्गा की प्रतिमा स्थापित है। यहां भक्तों की भारी भीड़ जुटती है और भक्तों को मां दुर्गा के साक्षात दर्शन का अनुभव होता है। रिम्स के चिकित्सकों ने जासूसी कराने का किया विरोध। रिम्स के डॉक्टरों द्वारा निजी प्रैक्टिस करने से रोकने के लिए जासूसी कराने के फैसले का विरोध शुरू हो गया है। बता दें, निजी प्रैक्टिस कर रहे डॉक्टरों पर नकेल कसने के लिए गवर्निंग बॉडी सिंह ने भी इस तरह की निगरानी को बेवजह बताया है और कहा है कि अगर निगरानी करानी है तो सरकारी कार्यालय की निगरानी कराए, जहां हमेशा गलतियां होती है। रिम्स टीचर एसोसिएशन ने इसको लेकर सरकार को पत्र लिखा है और फैसले पर पुनर्विचार की मांग की है। पंडालों में उमड़ रही भीड़, हर दिन मिल रहे नए संक्रमित। पूरी रांची दुर्गा पूजा के उत्सव में रंगी दिख रही है। बता दें, बाजार में भीड़ उमड़ रही है। इन सब के बीच हर दिन कोरोना मरीज भी मिल रहे हैं। इसमें सबसे अधिक रांची से ही मरीजों के मिलने की संख्या है। बता दें, एक बार फिर कोरोना के मामले बढ़ने लगे हैं। हालांकि स्वस्थ होने वालों की भी संख्या बढ़ रही है, जिस कारण अभी एक्टिव केस की संख्या रांची में 45 पर है, जबकि राज्य में पिछले उन्नीस दिनों में कोरोना केस दोगुने हो गए हैं। बता दें, झारखंड में संक्रमित मरीजों की संख्या 112 पर पहुंच गई है। लोगों की लापरवाही और प्रशासन की ढिलाई की वजह से संक्रमण फैल रहा है।
पूजा पंडाल में रहे सतर्क, छिनतई गिरोह की नज़र आप पर। दुर्गोत्सव में पंडालों में माता के दर्शन के लिए बड़ी संख्या में श्रद्धालु पहुंच रहे हैं। कई ऐसे प्रमुख पंडाल हैं जहां माता के दर्शन के लिए लंबी कतार लगी है। बता दें, इस दौरान विशेष सतर्कता की जरूरत है। स्थानीय चोर गिरोह तो पूजा में सक्रिय रहता ही है, कई ऐसे अंतर्राज्यीय चोर गिरोह हैं जो दुर्गा पूजा में विशेष रूप से रांची पहुंचता है। अगर थोड़ी सी भी लापरवाही बरती तो चोर गिरोह के शिकार बन सकते हैं। बता दें, शहर में कई ऐसे ब्लॉक स्पॉट हैं जहां हर साल चोरी छिनतई की घटनाएं सामने आती है। हालांकि चोरी छिनतई की घटना पर रोक लगाने के लिए रांची पुलिस ने ब्लैक स्पॉट का चयन किया है। इन स्थानों पर पुलिस की विशेष निगरानी होगी। झारखंड छात्र संसद के आयोजन को ले चल रही तैयारी। झारखंड विधानसभा सचिवालय द्वारा झारखंड छात्र संसद का आयोजन 30-31 अक्टूबर को किया जा रहा है। मंगलवार को इस संबंध में रांची विश्वविद्यालय के डीएसडब्ल्यू डॉक्टर राजकुमार शर्मा की अध्यक्षता में ऑनलाइन बैठक हुई। बैठक में रांची, गुमला, सिमडेगा, खूंटी और लोहरदगा के एनएसएस के जिला नोडल पदाधिकारी एवं कार्यक्रम पदाधिकारी शामिल हुए। बता दें, डॉक्टर राजकुमार शर्मा ने कहा कि छात्र संसद के माध्यम से विद्यार्थियों को विधायिका के बारे में जानने का अवसर मिलता है। बैठक के दौरान रांची विश्वविद्यालय के प्रत्येक महाविद्यालय एवं विश्वविद्यालय के विद्यार्थियों के बीच छात्र संसद हेतु दिए गए पाँच विषयों को लेकर तेरह एवं चौदह अक्टूबर को महाविद्यालय स्तर पर ऑनलाइन स्क्रीनिंग आयोजन करने का निर्णय लिया गया है। आज से बदलेगा मौसम। राजधानी रांची में बुधवार की सुबह आसमान साफ है। बता दें, तेज धूप खिली है। शहर में आर्द्रता का स्तर पचासी प्रतिशत तक है। वहीं सुबह छः बजे तापमान तेईस डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड किया गया। बता दें, मौसम विभाग के अनुसार आज दिन में मौसम साफ रहेगा। हालांकि शाम से मौसम में बदलाव की संभावना है। इसके कारण गुरुवार से शनिवार तक बारिश की भी संभावना है। बता दें, शनिवार को रांची में मेघ गर्जन और वज्रपात की भी आशंका को देखते हुए मौसम विभाग ने येलो अलर्ट जारी किया है। कोडरमा में हाथियों का झुंड। कोडरमा जिले के जयनगर मरकच्चो के जंगली क्षेत्र के रास्ते होकर जंगली हाथियों का झुंड जिला मुख्यालय स्थित लोकाई बलरोतांड गांव पहुंच चुका है। बता दें, इस खबर से आसपास के गांवों में दहशत का माहौल है। बीती रात करीब 10 बजे हाथियों का झुंड जिला मुख्यालय से सटे इस गांव के करीब पहुंच गया। इसके बाद दहशत के बीच गांवों के लोग अपने स्तर से हाथियों को भगाने का प्रयास करते रहे। सूचना मिलते ही डीएफओ सूरज कुमार सिंह के नेतृत्व में वन कर्मियों का दल व प्रशासनिक पदाधिकारी भी मौके पर पहुंचे। मुख्यमंत्री हेमंत को छत्तीसगढ़ आने का न्योता। मुख्यमंत्री hemant soren को छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने पत्र के माध्यम से आगामी 28 अक्टूबर से 1 नवंबर तक छत्तीसगढ़ सरकार द्वारा आयोजित राष्ट्रीय आदिवासी नृत्य महोत्सव 2021 में सम्मिलित होने के लिए आमंत्रित किया है। बता दें, कांके रोड रांची स्थित मुख्यमंत्री के आवासीय कार्यालय में आज मुख्यमंत्री hemant soren से विधायक एवं संसदीय सचिव छत्तीसगढ़ शासन विनोद चंद्राकर ने मुलाकात की। मुख्यमंत्री से मिलकर चंद्राकर ने कार्यक्रम में शामिल होने का आमंत्रण पत्र दिया। बता दें, विधायक एवं संसदीय सचिव छत्तीसगढ़ शासन विनोद चंद्राकर ने मुख्यमंत्री को अवगत कराया कि छत्तीसगढ़ में देश और विश्व की सबसे प्राचीन आदिम सभ्यताएं आज भी जीवित है। पूजा पंडालों में मिल रही सरकारी योजनाओं की जानकारी। दुर्गा पूजा को लेकर राजधानी आस्था के रंग में सराबोर हो चुकी है। बता दें, कोरोना पर आस्था भारी नजर आ रहा है। लोग सब परिवार पूजा पंडालों में पहुंचकर मां का दर्शन कर रहे हैं। वहीं पूजा पंडालों के आसपास लगे टीवी स्क्रीन को देखकर भी लोगों के कदम रुक नहीं रहे। बता दें, सरकार की कई ऐसी योजनाओं की जानकारी उन्हें मिल रही है जिसके बारे में कई लोगों को पता ही नहीं था। दरअसल चंद्रशेखर पूजा पंडाल सहित अन्य पंडालों के पास बड़े एलसीडी स्क्रीन पर झारखंड सरकार की ओर से चलाई जा रही योजनाओं और सरकार की उपलब्धियों की जानकारी दी जा रही है। दुर्गा पूजा के दौरान नाबालिग गाड़ी चलाते पकड़े गए तो पच्चीस हजार का चालान। दुर्गा पूजा के दौरान यदि नाबालिग बाइक चलाते हुए गड़बड़ी करते पाए गए तो उनके अभिभावक पर कार्रवाई की जाएगी। इसके लिए पुलिस की ओर से आदेश जारी किया गया है। इसमें आयु सीमा अठारह वर्ष या उससे कम निर्धारित की गई है। बता दें, नाबालिग के पकड़े जाने पर पच्चीस हजार का चालान कटेगा। साथ ही कोविड गाइडलाइन के उल्लंघन का केस भी दर्ज किया जाएगा। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल का बेल आइकन दबाइए। साथ साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप प्रतिदिन शाम पाँच बजे इस वीडियो को देखना ना भूलें। Thank you.